Your Excellency, Prime Minister Maloney, दोनों देशों के डेलिगेट्स, मेडिया के साथियों, नमस्कार, प्रधान मंत्री मेलोनी की पहली भारत यात्रा पर, मैं उनका और उनके डेलिगेशन का भारत में हर दिख स्वागत करता हूँ, पिछले वर्ष के चुनाओं में, इटली के नागरीकों ने, उन्हें प्रथम महिला, एवं सबसे युवा प्रधान मत्रे के रूप में चुना, इस आइतिहासिक उपलब्दी पर, मैं उन्हें सभी भारत माश्यों की और से, बहुत बहुत बधाई और शुब कामनाय देता उनके कारिभार संभालने के कुछ दिनों बाद ही, बाली में G20 समीट के दोरान, हमारी पहली बैटक हुई थी Friends, हमारी आज की चर्चाएं, बहुती सार्थक और बहुती उप्योगी रही इस वर्ष भारत और इटली अपने द्वीपक्षिय समंधों की पचत्तरवी वर्षगांट मना रहे हैं और इस अवसर पर हमने भारत इटली साज़दारी को स्ट्रेटिक पार्टनर्शिप का दरजा देने का निर्ण लिया है हमने अपने आर्थिक समंधों को और स्रद्रट करने पर जोड़ दिया हमारे मेक इन इंडिया और आत्मनिर भर भारत अभियान से भारत में निवेश के अपार अफसार खुल रहे हैं हमने रिन्योबल एनरजी, ग्रीन हाइड्रोजन, आईटी, सेमिकंडक्टर्स, टैलिकॉम, स्पेस जैसे क्षेत्रों में सहीयोग बढ़ाने पर विशेश जोड़ दिया भारत और इटली के बीच एक स्टार्ट अब ब्रीज की स्थापना की गोषणा आज हम कर रहे हैं, जिसका हम स्वागत करते हैं फ्रेंट्स, एक और छित्र है, जो दोनों देश एक नया अध्याय शुरू कर रहे हैं और वो है रक्षा सहीयोग का भारत में डिफेंस मैनिफेक्टिरिन सेक्टर में को प्रोड़क्शन एंड को डिवलप्मेंट के अफसर बन रहे हैं जो दोनों देशों के लिए लाबदायक हो सकते हैं हमने दोनों देशों की सेनाओं के बीच नियमित्रूप से जोइन्ट एक्सरसाइज और ट्रेनिंग कोर्सिस आयोजित करने का भी मिलने लिया आतंकवाद और अलगावबाद के खिलाप लड़ाई में भारत और इटली कंदे से कंधा मिलाकर चल नहीं हैं हमने इस सहयोग को और मजबुत करने पर विस्तार पूर्वक चर्चा किये फ्रेंड्स भारत और इटली के बीच सदियों पुराने सांस्कृतिक और पीपल टू पीपल समंद है हमने वर्तमान समय की आवस्ता का अनुशार इन समंदों को एक नया स्वरूप और नई उर्जा देने पर विचार विमर्ष किया दोनों देशों के बीच Migration and Mobility Partnership Agreement पर चर्चा चल रही उस पर जो चल रही वारता का विशेश महत्वा है इस समझोते के सिग्र समापन से हमारे पीपल टू पीपल रिष्ते और सद्रड होंगे हमने दोनों देशों के उच्च सिक्षा सम्थानों के बीच सहयोग को बढ़ावा देने पर भी बल दिया भारत और इटली के समंधों की पच्चतरवी वर्जगाट मनाने के लिए हमने एक एक्शन प्लान बनाने का निर्णे लिया इससे हम दोनों देशों की विविदता, इतिहास, साइन्स एंड टेटनोलोजी, इनोवेशन, स्पोर्ट्स और अन्य खेत्रों में उपलब्धियों को वैस्विक पट्रल पर सोकेस कर सकेंगे प्रेंट, कोविड महमारी और युक्रेन संगर से उत्पन, फूड, फ्यूवल और फर्टिलाइजर के क्रैसिस से सभी देश प्रभावित हुए हैं विकासिल देशों पर इनका विशेश रुप से नकारात्मक प्रभाव पढ़ा है हमने इस बारे में अपनी साजा, चिन्ता, व्यक्त की इन समस्याओं के समासार के लिए हमने सयुक्त प्रयासों पर बल दिया भारत की G20 अध्यक्स्ता में भी हम इस विशे को प्राथिक्ता दे रहे हैं युक्रेन संगर्स के शुरुवात से ही भारत ने यस्पस्ट किया है कि इस विवात को केवल डायलोग और डिप्लोमसी के जरिये ही सुल्जाया जा सकता है और भारत किसी भी सांती प्रक्रिया में योगदान देने के लिए पुर्ण रुप से तयार है हम इंडो प्रसिफिक में इटली की सक्रिय भागिदारी का भी स्वागत करते हैं यह बहुत खुशी की बात है कि इटली ने इंडो प्रसिफिक ओशन इनिशेटिव में शामिल होने का निर ने लिया है इससे हम इंडो प्रसिफिक में अपना सहयोग बढ़ाने के लिए ठोस विशेओं की पहचान कर सकेंगे वैश्विक वास्तिप्ताओं को बहतर तरीके से दर्साने के लिए मल्टी लेटरल इंस्टिटूशन में सुधार आवशक है हमने इस विशेपर भी विचार विमर्ष किया एक्सलेंसी आज शाम आप राइसिना डायलोग में चिपगेस के तौर पर शामिल होगी वहाँ आपका समोधन सुनने के लिए हम सभी बहुत उत्सुख हैं आपके इस भारत यात्रा और हमारी उप्यों की चर्चा के लिए आपका आपके डेलिगेशन का बहुत बहुत धन्यवाद